तो दोस्तों, हम पेट्रोल व्हीकल को छोड़कर इलेक्ट्रिक पे शिफ्ट होने का मेजर रीजन है इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर रनिंग कास्ट बहुत ही कम निकल कर आता है। और इसके अलावा पेट्रोल के मुकाबले में इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर काफी अच्छा परफॉर्मेंस और काफी अच्छे फीचर्स दिए जा रहे हैं। और इन दोनों को छोड़कर मार्केट में कोई नया ऑप्शन आता है जो पेट्रोल से के मुकाबले में बहुत ही कम रनिंग कास्ट निकाल कर देता है, तो हम उसके तरफ भी जाना चाहेंगे, लेकिन वो इलेक्ट्रिक से भी बेहतर कन्वीनियंस प्रोवाइड करना चाहिए। वैसे अभी तक तो मार्केट में टू व्हीलर कैटेगरी में दो ही ऑप्शन थे, एक पेट्रोल और एक इलेक्ट्रिक। लेकिन अभी रिसेंटली बजाज ने अपना पहला CNG bike Freedom को लॉन्च करके एक नया ऑप्शन क्रिएट किया है। वैसे हमें पता है पेट्रोल से मुकाबले में सीएनजी बहुत ही कम रनिंग कास्ट निकाल कर देता है, लेकिन क्या सीएनजी इलेक्ट्रिक से भी बेहतर है और इन दोनों में से हमें कौन से लेना चाहिए और हमें कौन सी कम रनिंग कास्ट निकाल कर दे रही है, इसके बारे में इस वीडियो में डिटेलली जानेंगे। वैसे सीएनजी और इलेक्ट्रिक में अपने अपने नेगेटिव थॉट्स है। इलेक्ट्रिक में चार पांच घंटा लंबे समय तक चार्जिंग पे लगा के वेट करना रहता है और इसके चार्जिंग पॉइंट्स अभी उतना ज्यादा अवेलेबल नहीं है, तो इसको लॉन्ग ड्राइव पे लेके जाए नहीं जा सकते हैं। इसी तरह सीएनजी में भी कई सारे सेफ्टी कंसर्न रहते हैं और इसके फिलिंग स्टेशन भी ज्यादा अवेलेबल नहीं है, तो इसको भी लॉन्ग ड्राइव पे लेके नहीं जा सकते हैं। लेकिन इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बजाज ने अपने Freedom में टू लीटर पेट्रोल का भी ऑप्शन दिया हुआ है। इसके अलावा भी सेफ्टी को लेकर कई सारे थॉट्स रहते हैं, जिसके लिए भी बजाज ने अपना जवाब दिया है। ग्यारह लैब टेस्टिंग कर चुके हैं, तो उन सभी के अंदर पास होने के बाद ही ये मार्केट में लॉन्च किया हुआ है। वैसे इन सभी बातों को साइड में हटाकर इन दोनों से हमें होने वाले फायदे और डेली जो ट्रैवल कर रहे हैं उसके ऊपर हमें होने वाले रनिंग कास्ट को जान लेते हैं। और इसके लिए हम सीएनजी और इलेक्ट्रिक को कंपैरिजन करके देख लेते हैं, जिसके लिए मार्केट में एक लौता CNG bike Freedom को विदा की तरफ से आने वाली V one plus के साथ कंपैरिजन करेंगे। इसका सिंपल सा रीजन यही है, Freedom जो प्राइस पॉइंट पे आती है उसी प्राइस पॉइंट पे हम इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेना चाहिए, जिससे ही पता चलेगा हम सेम खर्चा करने पर हमें कितनी बचत हो रही है मंथली, ईयरली। वैसे Freedom का जो प्राइस पॉइंट है उस प्राइस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल भी आती है, लेकिन अभी मार्केट में मोटरसाइकिल को लेकर उतना ज्यादा हाइप नहीं है और सेम प्राइस पॉइंट पे कई सारे Electric Scooter भी आते हैं, जैसे कि रिसेंटली बीगोस ने अपना are you we three fifty को लॉन्च किया है, जिसका बेस वेरिएंट भी सेम प्राइस पॉइंट पे आता है, लेकिन उसके परफॉर्मेंस के हिसाब से उसका प्राइस थोड़ा ज्यादा रखा गया है। Are you we three fifty से बेहतर परफॉर्मेंस विदा we one plus में मिल रहा है। अगर इन दोनों का परफॉर्मेंस और कंपैरिजन बेहतर समझना चाहते हैं तो वीडियो की लिंक आपको I card में दे दूंगा, आप उस वीडियो को जरूर देख लेना। तो इन दोनों का कंपैरिजन इस वीडियो के अंदर करते हैं और देखते हैं पर किलोमीटर कितना चार्ज हो रहा है और 200 किलोमीटर पे हमें कितना खर्चा आ रहा है। तो सबसे पहले इन दोनों का प्राइस ही देख लेते हैं। बजाज ने Freedom के अंदर तीन वेरिएंट को लॉन्च किया है, जिसके अंदर परफॉर्मेंस वाइज कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, लेकिन ब्रेकिंग सिस्टम और हेडलाइट के अंदर डिफरेंस दिए गए हैं। और इस वीडियो में हम इसका टॉप एंड मॉडल ही पकड़ के चलते हैं, जिसका एक शोरूम प्राइस शुरू होता है वन लाख टेन थाउजेंड से। अगर विदा we one plus की बात की तो इसका एक शोरूम प्राइस शुरू होता है वन लाख ट्वेंटी सेवन हंड्रेड से। तो इस प्राइस पॉइंट पे इनके अंदर मिलने वाले रेंज के हिसाब से पर किलोमीटर कितना चार्ज हो रहा है उसके बारे में डिटेलली जानेंगे। तो शुरुआत करते हैं इलेक्ट्रिक से ही, तो जिसके लिए हमें पर किलोवाट होने वाले चार्जेस के बारे में पता होना चाहिए। तो मेरे स्टेट के अंदर फिलहाल वन किलोवाट के लिए फाइव रुपीज चार्ज हो रहा है और इसके अलावा मेजर स्टेट्स के अंदर सिक्स रुपीज के आसपास इसका प्राइस आ रहा है। तो उसी हिसाब से हम six rupees per kilowatt hour पकड़ के चलते हैं। तो विदा वी वन प्लस में three point four four kilowatt hour की बैटरी दी जा रही है। इस बैटरी के हिसाब से इसके अंदर हंड्रेड किलोमीटर का टिपिकल ड्राइविंग रेंज निकल कर आता है। वैसे सर्टिफाइड रेंज 143 का बताया, लेकिन हम टिपिकल ड्राइविंग रेंज को ही पकड़ के चलते हैं। तो 3.44 किलोवाट आवर की बैटरी को फुल चार्ज करने के लिए हमें ट्वेंटी रुपीज सिक्सटी फोर पैसा चार्ज होता है और 100 किलोमीटर के हिसाब से पर किलोमीटर 20 पैसा चार्ज हो रहा है। तो इसका रनिंग कास्ट निकल कर आता है पर किलोमीटर 20 पैसा। तो अब बात करते हैं सीएनजी के अंदर होने वाले रनिंग कास्ट के बारे में। तो बजाज ने Freedom में दो ऑप्शन दिए हैं, टू लीटर पेट्रोल और टू केजी सीएनजी। अगर पेट्रोल को साइड में हटा दिया जाए तो, तो टू केजी सीएनजी में 200 किलोमीटर का रेंज यहाँ पे क्लेम किया है बजाज की तरफ से। तो हमें पर केजी 100 किलोमीटर का रेंज मिल रहा है। तो इस हिसाब से पर केजी सीएनजी का प्राइस अभी फिलहाल नाइन्टी टू रुपीज है। तो नाइन्टी टू रुपीज में हम 100 किलोमीटर ट्रैवल कर सकते हैं। तो पर किलोमीटर हमें 92 पैसा चार्ज हो रहा है। तो ये दोनों के अंदर टोटल 200 किलोमीटर ट्रैवल करने पर होने वाले चार्जेस देखा जाए तो विदा वी वन प्लस में फोर्टी वन रुपीज की चार्ज हो रहा है। वहीं पे cng bike Freedom में वन एटी फोर रुपीज का चार्ज हो रहा है। अगर बचत की बात की जाए तो सीएनजी के मुकाबले में इलेक्ट्रिक पे वन फोर्टी थ्री रुपीज की बचत हो रही है। लेकिन एक प्रॉब्लम यह है कि 200 किलोमीटर ट्रैवल करने के लिए इसको दो बार चार्जिंग पे लगाना होगा। पहली बार चार्ज पे लगाएंगे तो 100 किलोमीटर ट्रैवल करेंगे और दूसरी बार चार्ज पे लगाएंगे तो फिर 100 किलोमीटर ट्रैवल करेंगे। तो वही तो दिक्कत है इलेक्ट्रिक में, रनिंग कास्ट तो कम आ रहा है लेकिन जो चार्जिंग है वो अवेलेबल नहीं होती है। वहीं पे सीएनजी की बात की जाए तो एक बार अगर फिल करेंगे 200 किलोमीटर कंटिन्यू ट्रैवल कर सकते हैं। और इसके अलावा पर किलोमीटर पे होने वाली बचत भी अगर देखा जाए तो 72 पैसे की बचत हो रही है विदा वी वन प्लस में as compare to Bajaj CNG Freedom bike. वैसे बचत तो काफी ज्यादा हो रही है Electric Scooter में, लेकिन रेंज कम मिल रहा है, तो वो दिक्कत तो कंटिन्यू है। तो जो लोकल में चलाते हैं, कॉलेज से घर पे या घर पे ऑफिस पे जाते हैं या 100 किलोमीटर के अंदर ही आपको ट्रैवल करते हैं डेली, मेरे हिसाब से इलेक्ट्रिक लेना ही बेहतर है, क्योंकि रात में चार्जिंग लगा के सुबह में चला सकते हैं 100 किलोमीटर। तो दोस्तों आपको ये detaily समझ में आ गया होगा सीएनजी इलेक्ट्रिक में होने वाले खर्चा और बचत के बारे में। फिर भी आप इन दोनों में से कौन सा चूज करना पसंद करोगे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। इसके अलावा bajaj freedom के साथ परफॉर्मेंस कंपैरिजन भी चाहिए Electric Scooter या बाइक के साथ, तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए और इसी तरह के डेली इलेक्ट्रिक व्हीकल के वीडियोस देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लेना। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई वीडियो के साथ। Until then bye bye and see you soon.